sirf aadhaar number से, यानी आपके पास आधार कार्ड है, अगर आपका उसके पास नंबर है तो aadhaar number यहाँ पे डालकर आप किसी भी bank का Balance Check कर सकते हैं, बिल्कुल पासबुक की तरह कि आपके खाते में कितने पैसे किस डेट को आए हैं, कितने पैसे हैं और आपका आधार कार्ड आपके bank के साथ लिंक है या नहीं, सब कुछ आप पता लगा पाओगे। सिर्फ आपको इस बॉक्स में अपना aadhaar number डालना है और यहाँ पे गेट डाटा पे क्लिक करना है। तो आप कैसे अपना चेक करेंगे, कैसे आप सब कुछ जानेंगे, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। मैं यहाँ पे अपना aadhaar number डालकर गेट डाटा पे क्लिक करके आपको अपना bank Balance Check करके आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ। तो आप इस पेज पे कैसे आएंगे और आप अपना आधार कार्ड कैसे नंबर चेक करेंगे, कैसे Balance Check करेंगे, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को कहीं भी स्किप मत करिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो सबसे पहले आपको एक छोटा सा काम करना होगा, जो आप अभी वीडियो देख रहे हो, सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करना है, लाइक वाले बटन पर क्लिक करके और यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब करके एक घंटी आएगी, इसको दबा के ऑल प्रेस कर देना है। इससे क्या होगा कि आने वाली सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहेगा। वीडियो को शेयर करना ताकि सभी लोग अपने aadhaar card number से bank Balance Check कर पाएँ बिना bank गए। और यहाँ पे आपको कमेंट करके मुझे बताना है कि आपका किस bank में खाता है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। यहाँ मेरा स्टेट bank ऑफ इंडिया में है, आपका किस में है मुझे आप ज़रूर बताइएगा। उसके बाद दोस्तों आपको इस पेज पे आना है। इस पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पे aadhaar number वाले पर टिक कर देना है और यहाँ पे आपको aadhaar number अपना डालना है। तो इस पेज पे आने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको इसी पेज की ज़्यादा ज़रूरत है। आप इस पेज पे आने के लिए आपको गूगल में एक वेबसाइट को सर्च करना होगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कौन सी वेबसाइट है और आपको क्या सर्च करना है। आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में आके गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पे उस वेबसाइट का नाम सर्च करना है जिसका नाम है टेक्नो राशि सिर्फ अकाउंट। यहाँ पे देख सकते हैं टेक्नो राशि सिर्फ अकाउंट, आपको ये चीज़ सर्च करना है। स्पेलिंग बिल्कुल सही से होनी चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं टेक्नो राशि सिर्फ अकाउंट, स्पेलिंग में कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, स्पेलिंग सही से होनी चाहिए। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे एक लिंक मिलेगा, sirf खाता नंबर से किसी भी bank का Balance Check करें। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको इसकी इसी के अंदर sirf aadhaar number से bank Balance कैसे चेक करें आपको वो भी दिखाई देगा। जब आप इस लिंक पे क्लिक ओपन करोगे तो खाता नंबर से भी आप चेक कर सकते हो और aadhaar number से, आपको दोनों ऑप्शन इस लिंक के अंदर मिल जाएगा। इस पर क्लिक करोगे तो आर्टिकल में आपको दो लिंक नज़र आएंगे। तो आपको गूगल में सर्च करना है सिर्फ, यहाँ पर नहीं, टेक्नो राशि सिर्फ अकाउंट, आपको ये चीज़ सर्च करना है, एकदम स्पेलिंग सही से होना चाहिए। तो चलिए अब फाइनली मैं अपना aadhaar number डालकर आपको bank Balance Check करके दिखाता हूँ। उस पेज पर चलते हैं। तो दोस्तों आपको टेक्नो राशि सिर्फ अकाउंट डालकर सर्च करने के बाद उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको सीधा इस पेज पे आ जाना है और यहाँ पे आपको अपना aadhaar number डाल देना है। तो मैंने aadhaar number पहले से कॉपी कर रखा है, डायरेक्ट मैं पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर गेट डाटा का जो ऑप्शन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे देख सकते हैं पूरी डिटेल यहाँ पे नीचे आ गई। आप देख सकते हैं पूरी डिटेल यहाँ पर आ गई कि aadhaar number मेरा वेरीफाइड है और मेरा यूनियन bank ऑफ इंडिया है, अकाउंट नंबर इतना है और ट्रांजेक्शन डेट इतना है, इस डेट में पैसे आए, इस डेट में कटे हैं, पूरा पासबुक की तरह पूरा यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से आप जो है कि सिर्फ aadhaar number से किसी भी bank का बैलेंस इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं। तो आपको सिर्फ गूगल में डालना है टेक्नोराशि सिर्फ अकाउंट और आपको पहली लिंक नज़र आएगी सिर्फ खाता नंबर से बैलेंस देखें, उस पर क्लिक करना है और आपको आधार वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके अपना aadhaar number डालकर सीधे आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं। अगर कोई आपको प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.